सुप्रभात मेरे कक्षा तीन के छात्रों, आज हम पढ़ेंगे पाठ तीन, शिष्टाचार, आपकी पुस्तक कल्पवृक्ष से। यह कहानी है एक छोटे से लड़के मोहित की, जो अपने चाचा जी के साथ शहर गया। वहाँ उसके चाचा जी अपने मित्र को मिलने गए। वहाँ पहुँचते ही मोहित शैतानी करने लगता है। सोफे पर जूते पहनकर, मेज से कागज़ उठाकर यहाँ वहाँ फेंकने लगता है। कुछ कागज़ उठाकर इधर उधर फेंक दिए। चाचा जी ने इशारे से उसे रोकने का प्रयास भी किया, पर मोहित अनदेखा करते हुए शैतानी में जुटा रहा। घर लौटने पर मोहित के चाचा जी ने उसे समझाया शिष्टाचार। पहला, किसी से मिलते समय हमेशा नमस्ते कहें। दूसरा, जब कोई कुछ देता है तो धन्यवाद कहना। तीसरा, दूसरों के दुख में सहानुभूति दिखाएं और उदार बनें। चौथा, अतिथियों का स्वागत करें और उनकी सेवा सत्कार करें। पांचवा, जब भी धार्मिक स्थानों पर जाएं, वहां के नियमों का पालन करें। छठा, राष्ट्रीय पर्वों में भाग लेना चाहिए। सातवां, जब भी राष्ट्रगान गाया जाए, सावधान की मुद्रा में खड़ा होना चाहिए। जो बच्चे शिष्टाचार के नियमों का पालन करते हैं वह शिष्ट कहलाते हैं। मोहित ने कहा, मैं भी इन सभी बातों का ध्यान रखूंगा और एक शिष्ट बच्चा बनकर दिखाऊंगा। धन्यवाद।